हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से हम एसएससी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए GK/GS का practice series शुरू कर रहे हैं। यदि आप एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह सीरीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यदि आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह उसके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें ऐसे प्रश्नों को शामिल किया गया है जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के उच्च सदन को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्यसभा। भारतीय संसद के उच्च सदन को राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। अब संसद संसद राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा के सम्मिलित रूप को संसद कहा जाता है। अर्थात राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होता है। संसद के दो सदन होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा का उल्लेख संविधान के आर्टिकल 80 में और लोकसभा का उल्लेख संविधान के इक्यासी में किया गया है और संसद का उल्लेख संविधान के 79 अनुच्छेद में किया गया है। राज्यसभा को उच्च सदन और लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 या मूल अधिकार है। मूल अधिकार संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 12 से 35 तक में इसका उल्लेख है। संविधान के भाग 3 को भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। मौलिक अधिकार कितने हैं? 6। कौन कौन से? समता का अधिकार यह आर्टिकल 14 से 18 में है। स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22 में, शोषण के विरुद्ध विरुद्ध का अधिकार ये 23 से 24 में, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार यह अनुच्छेद 25 से 28 में, संस्कृति और शिक्षा का संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 और 30 में, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 में इसका उल्लेख है। मूलतः संविधान में संपत्ति का अधिकार अर्थात आर्टिकल 31 भी शामिल था। हालांकि इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया। पहले कितने थे? पहले 7 मौलिक अधिकार थे, लेकिन इसे अनुच्छेद 31 को हटा दिया गया। अब इसे भाग 22 में अनुच्छेद 301 के तहत इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, भारत में हर साल संविधान दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब होगा 26 नवंबर को। 26 नवंबर को संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था और आंशिक रूप से इसी दिन लागू हुआ था। और, और पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को यह लागू हुआ था। अगला प्रश्न, गिर राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एशियाई शेर के लिए गिर राष्ट्रीय उद्यान पसंद, प्रसिद्ध है। यह कहाँ पे है? यह गुजरात राज्य में है। किस राज्य में? गुजरात राज्य में यह स्थित है। अगला प्रश्न है, अब इसमें देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान को, जैसे काजीरंगा कहाँ है? यह असम राज्य में स्थित है। मानस नेशनल पार्क असम में, नेमेरी नेशनल पार्क ये भी असम में है। जिम कॉर्बेट कहाँ है? उत्तराखंड में। कान्हा मध्य प्रदेश, बांदीपुर कर्नाटक में, और केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मणिपुर। और ध्यान रखिए पेंच कहाँ है? पेंच, ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? यह मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। देहिंग देहिंग पटकई बुम ये कहाँ स्थित है? ये भी जो है असम राज्य में स्थित है। कहाँ पे? असम राज्य में यह स्थित है। अगला प्रश्न, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बृहद्रथ। बृहद्रथ जो है मौर्य वंश का अंतिम शासक था। इसने एक सौ सतासी ईसा पूर्व से एक सौ सतासी ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक शासन किया। और बृहद्रथ की हत्या जो है उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने की और उसने शुंग साम्राज्य की स्थापना की। मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में की थी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राखीगढ़ी। राखीगढ़ी यह वर्तमान में हरियाणा राज्य में स्थित है। तो और हम कुछ हड़प्पा स्थल देख लेते हैं किस राज्य में है। जैसे कालीबंगा किस राज्य में है? राजस्थान में। लोथल गुजरात में। धौलावीरा ये भी गुजरात में। और हड़प्पा और मोहनजोदड़ो वर्तमान में कहाँ है? यह पाकिस्तान में स्थित है। अगला प्रश्न, वैदिक मंत्रों या भजनों के मुख्य संग्रह को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा संहिता। वैदिक मंत्रों के संग्रह को क्या कहा जाता है? संहिता। वेद हमारे कितने हैं? वेदों की संख्या चार है। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद हमारा सबसे पुराना वेद है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा, कौन भारत का सबसे बड़ा स्तूप है? इसका सही जवाब हो जाएगा केसरिया। केसरिया भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। यह कहाँ स्थित है? यह बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में केसरी में स्थित है। केसरिया बुद्ध स्तूप दुनिया के सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा स्तूप है। धमेख किस राज्य में है? सारनाथ में। अमरावती स्तूप आंध्र प्रदेश में और भरहुत स्तूप यह भी मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न, हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। हरिसेन समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। हरिसेन समुद्र के दरबारी कवि थे। उन्होंने संस्कृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में लिखे प्रयाग प्रशस्ति शिलालेख की रचना की, जिसमें उन्होंने समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का वर्णन किया गया। अगर पूछा जाए कि प्रयाग प्रशस्ति शिलालेख की रचना किसने की थी तो हरिसेन। अगला प्रश्न, भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार कौन है? इसका सही जवाब हो जाएगा M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi भारतीय कर्नाटक गायिका थी। वह भारत रत्न उन्नीस सौ अट्ठानवे से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार थी और ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ चौहत्तर प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला संगीतकार थी और उन्नीस सौ छाछठ में संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रस्तुति देने वाली पहली भारतीय थी। इन्हें भारत रत्न कब मिला? उन्नीस सौ अट्ठानवे, रेमन मैग्सेसे उन्नीस सौ चौहत्तर में और संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रस्तुति कब दी थी? उन्नीस सौ छाछठ में प्रस्तुति दी थी। दोस्तों, यह प्रैक्टिस सीरीज जब तक एसएससी 2023 के सभी एग्जाम नहीं हो जाते हैं तब तक लगातार चलेगी। यदि आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और कोई सुझाव हो तो कमेंट में जरूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ते हैं। संतूर को लोकप्रिय शास्त्रीय वाद्य बनाने का श्रेय निम्नलिखित में किससे दिया जाता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन है शिव कुमार शर्मा। पंडित शिव कुमार शर्मा को संतूर को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है। इन्हें 2010 में ग्लोबल इंडियन म्यूजिक अवार्ड और 2001 में पद्म भूषण मिला था। अगला प्रश्न, पंजाब में निम्नलिखित में कौन सा त्यौहार खालसा के गठन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वैसाखी। वैसाखी त्यौहार खालसा पंथ के गठन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इसी दिन 1699 में सिख पंथ के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। गुरु गोविंद कौन से गुरु थे? दसवें नंबर के गुरु थे।
तभी से बैसाखी त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन से सिखों के नए साल के रूप की शुरुआत या सिखों का नया साल के रूप में मनाया जाता है। यह एक बसंत फसल उत्सव त्यौहार है जो आमतौर पर हर वर्ष तेरह या चौदह अप्रैल को मनाया जाता है। अगला प्रश्न, भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा my truth. My truth Indira Gandhi की पुस्तक है। कुछ अन्य पुस्तकों के बारे में देख लेते हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी बुक है या जवाहरलाल नेहरू की, wings of fire APJ Abdul Kalam की, my experiment experiment with truth इसकी किसकी है? महात्मा गांधी की। अनहैप्पी इंडिया किसकी है? लाला लाजपत राय की। हिंद स्वराज, ये ध्यान रखिए ये इतिहास के बहुत सबसे महत्वपूर्ण बुक है। हिंद स्वराज महात्मा गांधी, गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक और इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद। ये क्वेश्चन हमेशा ही पूछा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा बौना ग्रह क्षुद्र ग्रह बेल्ट में स्थित है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, साइरस जो है ये बौना ग्रह मुख्य क्षुद्र क्षुद्र ग्रह के बेल्ट में स्थित है। अब देख लेते हैं <clears throat> क्षुद्र ग्रह किसे कहते हैं। या मंगल एवं बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे होते हैं, उसे क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं? या मंगल और मंगल और बृहस्पति के बीच में। यह रहा हमारा बृहस्पति और ये मंगल, ये बेल्ट जो आप देख रहे हैं यही क्षुद्र ग्रह बेल्ट है। जैसे सेरस, वेस्ट, वेस्टा पैलेस, हाइजिया आदि, इसमें सेरस एक बौना ग्रह है। सेरस की खोज इटली के खगोल शास्त्री पियाजे ने की थी। बौना ग्रह क्या होता है? बौना ग्रह ऐसा आकाशीय पिंड होता है जो किसी अन्य अन्य ग्रह की परिक्रमा नहीं करता है तथा ग्रह के समान बहुत गुण प्रदर्शित नहीं करता है। आप ये ध्यान रखिएगा, यही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्षुद्र ग्रह किसके बीच में पाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, पृथ्वी की क्रोड मुख्यतः किससे बनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा निकिल और लोहा से बनी है। अब देखते हैं पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है उसे तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? एक क्रस्ट हो गया, मेंटल और कोर, तीन भागों में बांटा गया। इसे हम क्रस्ट को भूपर्पटी के नाम से भी जाना दिया, सबसे ऊपरी परत होती है। उसके बाद कौन सा होता है? उसके बाद मेंटल होता है, उसके बाद ये कोर होता है। क्रस्ट या सिलिका और एल्युमिनियम से मिलकर बना होता है, इसीलिए इसको सियाल के नाम से भी जाना जाता है। और मेंटल सिलिका और मैग्नीशियम से मिलकर बना होता है, इसलिए सीमा कहा जाता है। और कोर निकिल और आयरन से मिलकर बना होता है, इसीलिए इसे निफे कहा जाता है। अगला प्रश्न, त्र्यंबकेश्वर किस नदी का उद्गम स्थल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोदावरी। गोदावरी का उद्गम स्थल त्र्यंबकेश्वर है। अब गोदावरी नदी के बारे में हम देख लेते हैं। गोदावरी नदी भारत के प्रायद्वीप भाग की प्रमुख नदी है। यह नदी प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी है। ध्यान रखिए, यह प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी है और भारत की तीसरी सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति पश्चिम घाट के त्र्यंबक पहाड़ी से हुई। यह महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है और इसकी कुल लंबाई कितनी है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। रावी नदी किससे कहाँ से निकलती है? यह हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में रोहतांग दर्रे के पास से निकलती है। ताप्ती नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से और महानदी छत्तीसगढ़ के सिवासा जिले से पर्वत से यह निकलती है। अगला क्वेश्चन है, तपोवन विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? इसका सही हो जाएगा उत्तराखंड राज्य में स्थित है।
तपोवन विष्णुगढ़ पावर प्लांट भारत के उत्तराखंड के चमोली जिले में किस नदी पे है? धौली गंगा नदी पर यह स्थित है। यह 520 मेगावाट रन ऑफ रिवर परियोजना है, यह भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, न्यूनतम समर्थन मूल्य किसके द्वारा घोषित किया जाता है? अर्थात एमएसपी जो है किसके द्वारा घोषित किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा इसकी घोषणा की जाती है। कृषि लागत और मूल्य आयोग कृषि और सहकारिता विभाग भारत सरकार की सिफारिशों के आधार पर बुआई के मौसम से पहले 22 फसलों के लिए, एमएसपी कितने फसलों के लिए? 22 फसलों के लिए यह जारी किया जाता है। भारत में सबसे पहले एमएसपी कब जारी की गई थी? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। किसके लिए? गेहूं के लिए सबसे पहले जारी की गई थी। अब कितने? 22 फसलों के लिए यह जारी की जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। निम्न में क्या पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च जनसंख्या वृद्धि, यह पंचवर्षीय योजनाओं का लक्ष्य नहीं था। ठीक है, अगला प्रश्न, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम 2005 प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रतिवर्ष कितने दिनों का सुनिश्चित रोजगार प्रदान करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 100 दिनों का रोजगार प्रदान करता है। इसके बारे में डिटेल से देख लेते हैं। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम अर्थात मनरेगा भारत में लागू एक रोजगार गारंटी योजना है। इसे 7 सितंबर 2005 को विधान विधान विधानसभा द्वारा पारित किया गया और 2006 में से लागू किया। पारित कब हुआ? 2005 में, और लागू कब हुआ? 2006 में से लागू किया गया। इसके तहत ग्रामीण परिवार के उन वयस्क सदस्यों को 100 दिनों का सुनिश्चित रोजगार सुनिश्चित किया जाता है। कितने दिनों का? 100 दिनों का। पहले इसे राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम अर्थात नरेगा कहा जाता था, लेकिन 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया है। आगे देखते हैं, यूएनडीपी का मानव विकास रिपोर्ट किन संकेतकों को संयुक्त करके विकास का माप करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कौन कौन से? स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर को यह मापता है। मानव विकास सूचकांक जारी कौन करता है? यह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम तथा यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। यह सूचकांक 1990 से जारी किया जा रहा है। इसके तीन मानक है, कौन कौन से? शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न, पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? अब ये पिछले साल CHSL का कुछ में पूछा गया। ये सारे क्वेश्चन किसी ने एग्जाम में पूछे गए हैं एसएससी के। तो आगे देखते हैं क्या है, पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा 2017 में इसका गठन किया गया था। अब देखते हैं आगे इसमें, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 22 नवंबर 2017 को पंद्रहवें वित्त आयोग के गठन को मंजूरी प्रदान की। पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल कब तक है? 2020 से 2025 तक। और प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी। ये static GK का पार्ट हो जाता है, अभी ध्यान रखिए। अगर पूछा जाए प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है तो केसी नियोगी इसके अध्यक्ष। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? श्री एन के सिंह। कौन? एन के सिंह। वित्त आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत की जाती है। नियुक्ति किसके द्वारा की सिफारिश मंजूरी किसके द्वारा दी जाती है? केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा। लेकिन नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करता है। अगला प्रश्न है, स्वर्ण क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बागवानी से।
इस और देख लेते हैं इसमें स्वर्ण क्रांति बागवानी और शहद से संबंधित है। यह उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुआ और 2003 तक चला था। स्वर्ण क्रांति के जनक निरपक तुतज को कहा जाता है। और, और हम कुछ क्रांतियों को देख लेते हैं, जैसे हरित क्रांति यह किससे संबंधित है? खाद्यान्न उत्पादन से। गोल क्रांति आलू उत्पादन से। स्वर्ण रेशा क्रांति जूट या कपास के उत्पादन से। पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से। भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन। मूंग क्रांति मोटे अनाज का उत्पादन। रजत क्रांति या कपास उत्पादन से संबंधित है। लाल क्रांति टमाटर और मांस। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। यह आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, श्वेत प्रकाश का उसके घटकों में विभक्त होना क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ण विक्षेपण। वर्ण विक्षेपण क्या होता है? जब श्वेत प्रकाश को एक प्रिज्म के अपवर्तक फलक पर डाला जाता है तो यह ये इसके आधार से टकरा कर सात रंगों में विभक्त हो जाता है। कौन कौन से रंग? बैंगनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, जिसे हम विबग्योर के नाम से भी जाना जाता जानते हैं। कितने रंग विभाजित होता है? सात रंगों में। और जो यही विभक्त होता है, इसी परिघटना को हम प्रकाश का विक्षेपण कहा जाता है। ये देखिए, जब यहाँ से लाइट प्रिज्म से गुजारा गया तो ये सात रंगों में विभाजित हो गया। इसे हम हिंदी में ट्रिक के साथ बैनी ऑफ नाला के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न, स्वच्छ आकाश का रंग नीला किस परिघटना के कारण होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रकाश का प्रकीर्णन। अब प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होता है? जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं तो उनके द्वारा प्रकाश सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है, जिसे प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। अब जब वायुमंडल में प्रकाश वायुमंडल से प्रकाश गुजरता है तो उसमें धूल और जल के जो अनगिनत कण उपस्थित होते हैं उसके कारण नीले रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। क्योंकि नीले रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन क्यों ज़्यादा होता है? क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य जो है सबसे कम होता है, इसलिए जो है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है जब, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, बंदर के काटने से कौन सा रोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा रेबीज। रेबीज जो है जंगली जानवरों के काटने से होता है। अब सिर्फ कुत्ते, अब सिर्फ कुत्ते के काटने से रेबीज नहीं होता है, अब जंगली जानवर के काटने से रेबीज होता है। अगला प्रश्न है, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मैंगीफेरा इंडिका। वानस्पतिक नाम से मतलब है वैज्ञानिक नाम इसका क्या है। और कोकोस न्यूसीफेरा किसका है? यह नारियल के वैज्ञानिक का नाम है। किसका? नारियल के वैज्ञानिक का नाम क्या है? कोकोस न्यूसीफेरा। और मोनोन लोंगिफोलियम किस किसका नाम है? यह अशोक के वृक्ष के वानस्पतिक नाम है। और कैसुरीना यह आयरन वुड, यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसके वैज्ञानिक का नाम क्या है? कैसुरीना। दोस्तों अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, सही मिलान कीजिए। एक तरफ विटामिन विटामिन के नाम है और दूसरी तरफ उनके रासायनिक नाम दिए गए हैं। तो विटामिन ए के रासायनिक नाम क्या है? Retinol. Vitamin B twelve cobal cobalamin, vitamin C ascorbic अम्ल हो जाएगा और विटामिन डी एक कैल्सीफेरॉल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अगला प्रश्न, टीबी की खोज किसने की? इस, ये टीबी की खोज नहीं होगा, ये टीबी के टीके की खोज होगा। इस प्रश्न में टीबी के टीके टीबी के टीके की खोज किसने की? इसका सही जवाब हो जाएगा लियोन कैलमेट और कैमली गुरेन ने टीबी के टीके की खोज की। कब की थी? 1921 में 1921 में इसकी खोज की थी। अठारह में जर्मन वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने टीबी के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया, अगर पूछा जाए टीबी के टीके की खोज किसने की, तो जिसे हम बीसीजी, इन्हीं के नाम पे बीसीजी नाम पड़ा, लियोन कैलमेट और कैमली गुरेन के नाम पे। अगर पूछा जाए कि टीबी के टीके की खोज किसने की, तो लियोन कैलमेट और कैमली गुरेन। अगर पूछा जाए कि टीबी के जो बैक्टीरिया है उसकी खोज किसने की थी, तो उसकी खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। टीबी के बैक्टीरिया का क्या नाम है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस इसका नाम है। इसकी खोज के लिए इन्हें 1905 में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा नृत्य रूप झारखंड से संबंधित नहीं? इसका राइट आंसर हो जाएगा धिमसा। धिमसा किस राज्य का है? यह आंध्र प्रदेश राज्य का लोक नृत्य है। जमदा, कर्मा और पाइका यह झारखंड राज्य से संबंधित है। कर्मा यह आपको छत्तीसगढ़ राज्य में भी मिलेगा। ठीक है, अगला प्रश्न, सुंदर सुनंदा नायर किस नृत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहिनीअट्टम। किसके लिए? मोहिनीअट्टम नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। यह हमारा शास्त्रीय नृत्य है। शास्त्रीय नृत्य की संख्या कितनी है? आठ है। आप हमें कमेंट बॉक्स में सारे शास्त्रीय नृत्य का नाम और उसके संबंधित राज्य का, उससे संबंधित राज्य कौन से हैं उसको कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। मोहिनीअट्टम यह किस राज्य का है? यह केरल राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। अगला प्रश्न, भारत में गजल गाने की परंपरा किसके द्वारा स्थापित की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने भारत में गजल गाने की परंपरा शुरू की। अमीर खुसरो कौन था? अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में एक प्रसिद्ध संगीतकार थे। ये दिल्ली के सात अलग अलग शासकों के दरबार में रहते थे। अमीर खुसरो भारत के सूफी गायक, कवि और विद्वान थे। खुसरो को भारत की आवाज या भारत का तोता कहा जाता था। प्रमुख इनके प्रमुख पुस्तकें कौन से हैं? तुगलकनामा, नूह सिपहर, खजाइन उल फुतुह, आसिका। ये ध्यान रखिए, इनकी पुस्तकों को भी पूछा जाता है एग्जाम में। अगर पूछा जाए कव्वाली का जनक कौन है भारत में, तो, तो भी इसका आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो। अगला प्रश्न है, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक आयोजनों के बीच कितने वर्षों का अंतर होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दो वर्षों का अंतर होता है। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल पहली बार अठारह सौ छियानवे में, यह हमेशा पूछा जाता है कि ओलंपिक की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ छियानवे में ग्रीस की राजधानी एथेंस में पहली बार खेला गया था। तब से इसका आयोजन प्रत्येक चार वर्ष पर किया जाता है। ध्यान रखिए, पहले ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन एक साथ खेले जाते हैं, लेकिन पहली बार शीतकालीन ओलंपिक 1924 में फ्रांस के सेमोनिक्स में आयोजित किया गया और इन दोनों के बीच में कितना अंतर, कितने वर्ष का? दो वर्ष का अंतर होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में मानक क्रिकेट गेंद की औसत परिधि क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑप्शन डी 8.81 इंच से 9 इंच। इस कितनी परत कितनी होती है क्रिकेट बॉल की? 8.81 से 9 इंच। और जो क्रिकेट का पिच होता है उस, उसकी चौड़ाई कितनी होती है? उसकी चौड़ाई 10 फीट होती है, अर्थात लगभग 3 मीटर इसकी चौड़ाई होती है पिच की। अगला प्रश्न है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 का आयोजन कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गोल्ड कोस्ट में। गोल्ड कोस्ट कहाँ पे है? यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। 2018 का राष्ट्रमंडल खेल कहाँ हुआ था? गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। राष्ट्रमंडल खेल या कॉमनवेल्थ गेम्स एक अंतर्राष्ट्रीय बहु खेल प्रतियोगिता है। इसमें राष्ट्रमंडल देशों के एथलीट शामिल होते हैं। यह इसका पहली बार आयोजन कब हुआ था? 1930 में इसका पहली बार आयोजन हुआ था। तब से यह हर साल, हर चार साल पर होता है। राष्ट्रमंडल के 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? बर्मिंघम इंग्लैंड में इसका आयोजन हुआ था। और राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ होगा? विक्टोरिया या ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन होगा। अगला प्रश्न, सीजर कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फुटबॉल से। फुटबॉल से कौन संबंधित है? सीजर कप फुटबॉल से संबंधित है। अगला प्रश्न है, the test of my life निम्न में किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा युवराज सिंह की आत्मकथा है the test of my life. अगला प्रश्न, कौन सा देश जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। भारत देश का भारत जो है जूट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। भारत में सबसे ज्यादा किस राज्य में? तो पश्चिम बंगाल में भारत में सबसे ज्यादा जूट का उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न, भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीरंदाजी। यह SSC MTS और सीजीएल में पूछा जा चुका है। तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं उनसे संबंधित भी परीक्षा में प्रश्न बनते हैं। तो भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तीरंदाजी। अगला प्रश्न है, महाबोधि मंदिर किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर है बिहार। बिहार राज्य में महाबोधि मंदिर या बौद्धों का मंदिर है। इसे अशोक कहा जाता है। इसे अशोक ने इसकी स्थापना करवाई थी। यह कहाँ पे है? बिहार राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किस एल्बम के लिए सोनी सोनू निगम को ग्रैमी पुरस्कार मिला था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मुबारका। मुबारका के लिए इन्हें 2017 में ग्रैमी अवार्ड मिला था। कब मिला था? 2017 में। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मुगल बादशाह कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बहादुर शाह जफर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मुगल बादशाह था और यह उन्नीसवें नंबर का बादशाह और अंतिम मुगल सम्राट था। और उस समय जो है भारत के गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को आरंभ हुआ।
यह एक यह एक आंदोलन था जिसका लक्ष्य भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना था। यह आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा महात्मा गांधी द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के मुंबई अधिवेशन में शुरू किया गया। अगर पूछा था किस अधिवेशन में, तो मुंबई के अधिवेशन में। और गांधी जी ने इसी समय करो या मरो का नारा दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन का 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है, किस विधेयक में प्रावधान किया गया था कि भारतीय न्यायाधीश भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमा चला सकते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एल्बर्ट बिल में यह प्रावधान किया गया था कि भारतीय जो न्यायाधीश हैं वो ब्रिटिशों पर मुकदमा चला सकते हैं। पहले ऐसा था कि जो अंग्रेज ही जो है, अंग्रेज न्यायाधीश ही उनके पर मुकदमा चलाते थे, भारतीयों का यह अधिकार नहीं था। यह कब आया था? यह अठारह सौ तिरासी में आया था। और इसे कौन लाया था? उस समय वायसराय लॉर्ड रिपन ने इसको पेश किया था। अगला प्रश्न है, राजघाट किसकी समाधि स्थल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजघाट महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। यह कहाँ पर स्थित है? यह नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न है, इसमें देख लेते हैं कुछ महापुरुषों की समाधि स्थल, जैसे महात्मा गांधी के समाधि स्थल को क्या कहता है? राजघाट। जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन। इंदिरा गांधी को समाधि स्थल को क्या कहते हैं? शांति स्थल। बाबू जगजीवन राम के, के समाधि स्थल को क्या कहता है? समता स्थल। राजीव गांधी का जो समाधि स्थल है उसे वीरभूमि के नाम से जाना जाता है। और लाल बहादुर शास्त्री के विजय घाट यह कहाँ स्थित है? बनारस में। इसे अगला प्रश्न है, महादेव रानाडे मुख्यतः किससे संबंधित हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रार्थना समाज से। महादेव रानाडे एक प्रसिद्ध विद्वान, समाज सुधारक, न्यायविद और भारतीय राष्ट्रवादी थे। इन्हें इनकी विशेषताओं के कारण इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? आत्माराम पांडुरंग ने। ये उन्नीस सौ छिहत्तर में नहीं, अठारह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन निम्नलिखित में किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। पंचायती राज व्यवस्था, पंचायती, पंचायती राज संस्थान का गठन तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा किया गया है। इस अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया, भाग नौ, भाग नौ जोड़ा गया और इसमें इसमें अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक के प्रावधान शामिल हैं। और इस अधिनियम द्वारा संविधान में एक और अनुसूची जोड़ी गई, एक ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। पंचायत तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब आया था? उन्नीस सौ बानवे में आया था। और यह किससे संबंधित है? पंचायती राज संगठन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक राज्य में यह स्थित है। अगला प्रश्न, दूरदृष्टि दोष को सही करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस का, अर्थात कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला अब देख लेते हैं दूरदृष्टि दोष होता क्या है। यह एक अपवर्तन दोष है जिसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखती हैं परंतु निकट रखी वस्तु को नहीं दिखती हैं, यानी कि इसके नाम नाम से जस्ट उल्टा होता है। जैसे दूरदृष्टि है तो इसमें दूर की वस्तु दिखाई देती हैं लेकिन नज़दीक की नहीं दिखाई देती हैं। और इसके इलाज के लिए उत्तल लेंस का, अर्थात यहाँ कॉनकेव नहीं कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग किया जाता है। और निकट दृष्टि दोष क्या होता है, या इसमें क्या होता है, निकट रखी वस्तु दिखाई देती है किंतु दूर रखी वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। और इसको दूर करने के लिए कौन से लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। किसका? अवतल लेंस अर्थात कॉनकेव लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान। कजाकिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश है। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching. दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं।